नमशार दोसों आप शबी कहा बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दें कि आज साम के पांच बचकर 20 मिट के उपरांद आप शबी के जुनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है अपनी आखों पर आपको यकीन नहीं होगा जिहां दोसों देख लेजिए परन्तु आप शबी को बता दें कि अकेले हो तभी देखना क्यों कि दोसों आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ यसे बात बताने वाले हैं जिने आपको भूल कर भी नहीं करना है इन बातों को आपको अपने जुनकाल में सबसे ज़्यदा महत देना है इनने याद रखना है जिहां दोसों आप शबी को बता दें कि आज शबी को अपने जुनकाल में कुछ यसे बड़ी खुश्गवरी मिलने वाले हैं जिनके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं जिनके जब आप इने शुनेंगे तो आपको भी अपने कानों पर यकिन होगा लेकिन दोसों हम आप शबी को बता दें कि वास्तों में आज शाम से आप शबी के जुनकाल में यह महत पुन घटना होकर रहेगा जिनें देखकर आपको अपनी आपको पर तो किनी होगा लेकिन दोसों आपको बता दें कि यह अश्मे घर परिवार में खुश्यों का महौल रहने वाले हैं जिहां दोसों प्रदोसों हमने आपको पहले ही कहा है कि इस वीडियो को बिल्कुल ही आप अंतर तक ध्यान से दिखिएगा जिए दोसों और अकेले में ही दिखिएगा कि कुछ ऐसी बाते हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करना है चाहे कुछ भी हो जाए चाहे कोई कितना भी जित क्यों न करे लेकिन दोसों आपको बता दे कि इन बातों का ध्यान आपको रखना बहुत ही अवश्यक है आप शिभी को बता दे कि आज की है वीडियो आप शिभी की जुनकाल करिए कोई एशी वीडियो नहीं है जिन से आपका देनिक दिंचरिया का वातारवन ही पता चलेगा दोस्तों इन से आने आवाला आपका पूरा भश ही बदल जाएगा जो उनकाल में आप कोई भी गलती नहीं करेंगे और जो भी दुश्मन आपके पीछे लगे हैं जो भी द्यत्ती लोग आपके पीछे लगे हैं आपके कारियों में बधाएं आपके कारियों में जो अरतिने डालती हैं जो आपको आगे बढ़ने नहीं देना जाती हैं जो आपको हमेशा आपके रास्तों में मुशिवत खड़े करने की प्रयाश करती हैं दोसों उन शबी से आपको अब मुक्ति मिलने वाली है जिह दोसों दोसों आप शुभी को बिता दें कि अब आपके जिवन काल में गरों की जो इस्तती बनने वाली है इनके अनुशार हम आपको कुछ यह से नियम बताने वाले हैं जिने अगर आप अपने जुनकाल में अपन जिनकी आप कामना करते हैं जिने पाने के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं जिने पाने के लिए आप दिन रात शंकर्च करते हैं दोसों के शारी चीजे अब आपके कदमों में होने वाली है जिहां दोसों दोसों एक परकाशे एक शब्दों में कहें तो दोसों आ प्राप्त करने के लिए आपको आज की इस वीडियो को बिल्कुल ही मिश नहीं करना है और दोस्तों सुरूश लेकर अंद तक बिल्कुल ही ध्याश देखना है कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि हमने बहुत शारी वीडियो में यह बात कही हैं कि आप वीडियो को अंद शवालों को जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा प्रंतु आपको करना क्या है अपने जिवनकाल के महत्मुन शमी मैसी थोड़ा शशमय निकाल कर इस वीडियो को देना है और इन्हें ध्यांशी से देखना है इन्हें अच्छी तरीके से शमझना है जियां दोस्तों तभ आपको खौंशे प्रवर्तन करना चाहिए के शिवडियों आपको अपने जिवनकाल में अपकरना चाहिए ताकि दोस्तों जो भी मुश्यबत आपके शाथ पिछले कईश में से चल रहे हैं दोस्तों उन्से आपको मुक्ती मिल जाए और जो भी दुश्मन लोग आपको प् शमधान आज के इस एक वीडियो में लेकर आए हैं दोस्वों शारी बातें आपको बहुती विस्तार तरिकेशे हम बताने वाले हैं तो दोस्वों वीडियो को अंतर तक देखना अब आपका दाइत होगा तो आई दोस्वों वीडियो को प्रारम करते हैं उश्य पहले शनिदेव के सच्चे पिरभकते हैं दोस्वों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर ही किजएगा और दोस्वों कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन सच्चे हिर्दे भावशी जय माता दी जय शनिदेव जरूर लिखेगा दोस्वों आपके दिल से की गई एक फुकार दो दोस्वों इस चैनल ने बहुत शारे लोग जुड़े हैं जिने हमारे पर बहुत ज्यादा बिश्वास है जिने इश्वर के उपर बिश्वास है तो दोस्वों अगर आपको भी इश्वर के उपर बिश्वास है तो दोस्वों जरूर ही चैनल को सब्सक्राइब केजएगा तो यह दोसों बात करते हैं आपके जिवनकाल के शबशे महत्पुन विशे के बारे में जी हाँ दोसों दोसों आप शिवी को बता दी कि आपका जिवन पिछले कई शिमे से बहुत गंबी रहुस्ता में चर रहा है पिछले कई शमेशी आप बहुत शारी कारियों को एक्षात कर रहे हैं जी यह दोस्तों और पिछले कई शमेशी आपको बहुत ज़्यादा मुश्यूवितों का शामना करना पड़ा है दोस्तों बहुत शारी बाते हैं आपके जूनकाल में जुड़े जिनि अगर हम कहने लग जाएं तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी लेकिन दोस्तों सिधा और शर्ल शब्दों में कहें तो दोस्तों पिछले कई शमय से आप थोड़ा सा परिशान चल रहे हैं कुछ लोग तो बहुती ज़्यादा परिशान चल रहे हैं लेकिन दोस्तों हम आपको बता दी कि इन परिशानियों के पीछे आपके जुनकाल में इन दुखों के पीछे इन शकड़ों के पीछे तीन चीजों कहां थे जिहां दोस्तों पहला है कर्म, दूसरा है द्याति दुश्मन, दोस्तों तिसरा है आपके इश्वर के प्रती लगाव जिहां दोस्तों कुछ ऐसे कार जिने आप जाने अन जाने में करते हैं, जिनसे इश्वर से आपका लगाव हट जाता है जिन से आप इश्वर को प्रशन नहीं कर पाते हैं आप चाहते हैं कि हम हमेशा इश्वर के चरणों में रहें हम हमेशा इश्वर को खुश रखें लेकिन दोस्वों जाने अंजाने में किसी के लालच में किसी के जिद में आप इशी कारी कर देते हैं जो कि दोसों आपको उनका खामयाजा बहुती बुरा भूत ना पड़ता है और दोसों आप पिछले कईशी में से यहाँ देख भी रहे हैं तो दोसों अब आपको अपने जूनकाल में आज शाम से ही ये नियम क्यों पालन करने हैं और आज शाम से ही आपके जूनकाल में कौन इनसार हो रहा है दोस्तों आप शिबी को बता दे कि आज शाम से आप शिबी के कुडली में तीन बड़े योग बनने जा रहे हैं जिनी में दोस्तों आप शिबी के जिवनकाल के कर्मों का उदे होने का शब्शे महत्पुन मोका है जी हां दोस्तों दोस्तों वह कहते हैं कि का काम तो शब को कुई करता है य कोई भी दुनिया की ताकत रोक नहीं शक्ति जैहां दोस्तों दोस्तों आप शुब सुब बता शरी में धस्तक देने वाले जिनके कारण दोस्वे शीदे माता लक्षमी का शिरबाद आप शिवी को प्राप्त होगा और माता लक्षमी का शाय तो आपके जुनकाल में पिछली से कई 받 लेकिन दोस्वे आपके ही गलत आचरण के वज़त आपके ही गलत भैवार कि बज़ेशिये आपको इनका शक्ती का हैशास नहीं हो पा रहा है जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों केशी आपको इनका हैशास होगा आखिर आप कौनशी गलतियां कर रहे हैं और आखिर अब आपको कौनशी कारी करने हैं ताकि दोस्तों आपको मां का ये शक्ती का अभाश हो जाए और जो उनकाल में जो भी परिशानियां हैं जो भी शंकट हैं चाहे आपके करमों श्याय हो चाहे दुश्मन खड़े करे हो दोस्तों शबी के शबी दूर हो जाएंगे जिहां दोस्तों शब से पहले दोस्तों आप शुब को बता दें कि आज शाम से माता लक्षमी और बगवान शिंदेब आप शबी के उपर प्रेशन होने वाले हैं कि दोस्तों शुकर गरत की स्तती शुब है ब्रहम लक्षमी नाम का शुब्योग आप शिबी के कुंडली में दस्तक देने वाले हैं तो दोस्तों इसे यह शाबित होता है कि माता लक्षमी आपके कुंडली म अपके जूनकाल में प्रेशन है, करम आपके अच्छे चल रहे हैं, दोसों पिझले काई शमीरा सी आपके बुरे भी करम फूरे हैं, जिन जूनकां जादा दुखी है, और बहुत ज़्यादा शोच रहे हैं, कि आखिर हमारे जूनकाल में शाक क्यों हो रहा है, हम कौन शी गल कर रहे हैं यहां Mehr़े इन्हें याद करके आप बहुत आर्य अच्छे कारी भी कर रहे हैं च्रणी का फूल आपको अच्छा मिलने वाब आर्दर्षा रही है दोस्ट्र equation कि नियुक्त भल होए न! च्रणी के की लिए प्रकुत नियृश्ट भुक द्ला वाला है तो दोस्तों यशे में आपको कौन शे बातों का विशेस ध्यान रखना है जिहां दोस्तों आप शबी को बता दें कि अब शे आपको अपने जुनकाल में कुस बातों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा आवश्य होगा दोस्तों अगर आप इन बातों का ख्याल अब आपको अपने जुनकाल में करमों का जो प्लड़ रहा है उन्हें भारी ही रखना है जिहां दोस्तों और दोस्तों इन्हें आप भारी के इश्य रख सकते हैं दोस्तों भारी का अर्थ है जब आपके करम अच्छी हो रहे हैं जब आपको अच्छा फल मिलने वाला है तो अब आपको भूल कर भी बुरे करमों की तरफ नहीं जाना है और नहीं दोस्तों आपको एशे आचरण में जाना है जांशी आपके शोच में नकारतमक शक्ती उत्पन हो जाए दोस्तों कहने का तात पर है आपकी जुनकाल में जो भी एशिक रिकलाब हो रहे हैं जिने में आपको लगदा है कि यहाँ कारे धर्म से जुड़ा नहीं है इने में हमारे करम खराब हो शकते हैं इनसे हमारा फ्यूचर आने वाला शमे बहुत तीर दुछ परभाव को लेकर आ तो दोसों एशिय में आप उन शभी कारियों को आज यही अपने जुनकाल में त्याक करने का बड़ा मंत्र होगा जी हाँ दोस्टों कोई भी चीज अगर आपकी जुनकाल में आपको जहर के शमा लग रहा है और उस जहर को आप जान कर अपने अंदर रख रहे हैं तो दोस्टों ये आपकी जुनकाल की बड़ी गलती है तो दोस्टों अपने जुनकाल में आप इन बातों का ध्यान रखेग शाथी दोस्तों हम आप शिव को बता दें कि अब गरहों की जो शुब इस्तिती बनने वाली है इनमें दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान तो रखना ही होगा दोस्तों आप शिव को बता दे कि आपके शुकर गरह यश में मजबूत होने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप शिव की कुंडली में आज शाम से धन बैभाव एशो और आम मिलने वाला है जिया दोस्तों शुंदरता आपकी बढ़ने वाली है दोस्तों शमाज में आपका अकर् अब बनने वाले हैं जिस जेतर में आपने पेशे इन्वेश्ट के थे दोस्वें उनमें आपको लाब के मोके खुलने वाले हैं यूँ कहें तो जो भी पेशा आपने इन्वेश्ट के हैं उनमें आपको दुगना लाब मिलने वाले हैं दोस्वें अब आपकी जिंदगी तो कि दोस्तों आपको आकर्शन का केंदर बना देगा, शमाज में आप जहां भी जाएंगे, वहाँ पर शब लोग आपकी तरफ आकर्शित होगा, आप शेशलाही मांगेगा, लेकिन दोस्तों आप शिबी को बता दें, कि ये शब अगर आपके जुनकाल में हो, तो दोस्तो आपके अच्छे शलाही दें, दोस्तों इंशे आपकी कर्मों का जो पलड़ा है, वह भारी होगा, इसलिए दोस्तों हमने यह बात पहली भी कहा आपको, कि अब आपको बूरे कर्मों की तरफ नहीं जाना है, जिहां दोस्तों, शादिशाद दोस्तों आपको बता दें, कि यश में जो शनी कितती है आपके राशिश लाभाव में होने वाला है यानि कि दोस्तों अब आपको अति अनुशाशत यहाँ बनाएगा जियां दोस्तों अब आप हर नियम को पालन करने की शक्ति आपके अंदर आएगी और दोस्तों शमेशे पहले आपको जिम्यदारी तो लेकिन दोस्तों अगर आप करम के शाथ चलेंगे तो दोस्तों उन जिम्यदारियों में आप शबलता भी प्राप्त करेंगे दोस्तों काम में देरी भले ही आपको देगा लेकिन दोस्तों एशा काम होगा कि दोस्तों वह इतियाज बन जाएगा जिहां दोस्तों लेकिन नो और लोको दोस्टों आपको छवी राष्यों से अलग बनाती है लिवेस्टि की जुनकाला होतरी स्थाजत एक दोस्ता माईंगे जिहां दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपके जो बुढद्धी है उनमें एक अलगी शक्ति होगी सोचने की चमता आपकी बढ़ने वाली है दोसों आपको बता दें कि अचानक शिवी आपको वे है खुश्यों की प्राप्ती हो जाएंगी जैसे दोस्तों मानो शमतकार्शी हो गई है लेकिन दोस्तों ये शब आपकी अच्छे करमों का फल होगा और दोस्तों आपकी अच्छे गरहों की स्थिती होगी जी है दोस्तों इसलिए गरहों की स्थिती को बहतर बनाने के लिए आपको कुछ उपायों को भी करना चाहिए, जी हैं दोसों ये उपाय आप शिविक को अपने जुनकाल में कभी भी गरण की स्तिती खराप नहीं होने देगा और दोसों इन से आपको गरण का भी शुबफल हमेशा प्राप्त होते रहेगा, तो दोसों आपको कौन शे खार करन करते हैं उनका राहु खराब हो जाता है जिहां दोस्तों अपने जुनकाल में अब आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि जब भी आप चलते हैं घर्षे शुबा उठकर एक भी कदम चलते हैं या फिर कहीं भी आप नए कार की शुरुवात करते हैं दोस्तों एक की शुरुवात करने जा रहे हैं दोस्तों वो कार विफल हो जाता है तो दोस्तों आपको राहों को वहतर बनाने के लिए ये बातों का ध्यान अपने रिनकाल में अब रखना ही होगा जे दोस्तों दुसतरा जो चीज है वह है दोस्तों आप कहीं भी कपड़े इदर उदर आप है के दोस्तों बात्रूम में पानी विखरा कर नहीं रखे दोस्तों पानी का शीधा तात प्रेश चंद्रमा शे है दोस्तों चंद्रमा अच्छा फल नहीं देगा अगर आप पानी का दुर्यूपय करेंगे तो दोस्तों पानी को अपने घर में कभी भी विखरा कर ना दोसों इसे चंद्रमा अच्छा फल नहीं देता है और दोसों चंद्रमा खराब हो जाए तो दोसों जुनकाल में बहुत शारी विपदाय आने लगती है नशिब का जो दुवार है वह बंध होने लगता है दोसों कपड़े की जैसे रोन गई तो दोसों आपके जुनकाल में इसे ही दुख के दिन आने लगते हैं तो दोसों इन बातों का ध्यान रखेगा दोसों शाथी शाथ आपको अगला बता दे कि बाहर श्याकर अपने चपल जूते मोजे इदर उदर फेंकना नहीं है उन्हें शही जगप रखना है जो दोसों इसे आपको शत्रू बहुत दोसों आप देखी रहे होंगी कि पिछले कईश में श्याप शुबिक जुनकाल में बहुत शारीशे तांत्रिक किरियाएं भी लोग करवा रहे हैं जिनसे आपके उपर उनका बूरा श्र देखने को मिल रहा है दोसों आप यह बातें भी देख रहे होंगे कि पिछले नहीं देता है जब आपके बिस्तर फेला हुआ रहेगा बिस्तर पर जो भी कपड़े है वो इधर के उधर रहेंगे चादर कहीं होंगी तक या कहीं होगा दोसों शे बिखरे हुए रहने शे दोसों राहू और शनी ठीक फल नहीं देती हैं तो दोसों इनका अब ध्यान खराब होता है और चीक कर बुलने से शनी भी खराब होते हैं दोसों आप इन बातों का जरूर ही ध्यान लगें हर बातों को नरम लहजे से बात करें खासकर दोसों जब आप कोई नया काम की बात कर रहे हैं या फिर नए किसी शुरुआत की बात कर रहे हैं तो दोसों उन ब आदर के बुजरूं का आपको शमान करना है, घर में जो भी बड़े लोग है उनका आपको आदर शमान करना है, उनका आशिरबात लेना है, दोस्वों इनसे आपके गुरू तो अच्छा होगा ही, शाथी आपके घर में शुक्र समर्दी बढ़ेगी, कारियों में शफलता रहीगा, शाथी दोस्वों इनसे द्धन की जो आवग है उगो भी बढ़ता है, तो दोस्वों इन बातों का ध्यान रखें, शाथी शाथ दोस्वों बुद्द और गुरू को एक साथ अगर आपको खुश करना है, एक साथ उने कख प्रसनने करना है, तो दोस्वों इस तर पकड़ने के लिए आप तयार रहें दोसों बहुत शारी शमयशाएं आपके यह दो शब्द देशकती हैं तो दोसों अभी शे आप ध्यान रखेगा इसे आपके आने वाले जो भविश होगा दोसों वो बहुत ही बहतर होगा और आपको हर कारियों में शबलता मिलेग हर छेतर में आपका नाम होगा हर छेतर में आपके शमय न बढ़ेंगे दोसों बहुत शारे चीज आपके कुछ उपाय को करने से बिन जाएंगे घरों के जित्ति तो आपको शाती शात बहुती उत्तम रहेगा घरों का अच्छा फल भी आपको मिलता रहेगा तो दोसों इन समयश्याएं चल रहे हैं दोस्तों वे शबीक शिवमापत हो जाएंगी, शादे शाद दोस्तों आपको एक बात बता दें, कि अब आपके जुनकाल में आपके शुकर और शनी की सती बहुती मजबूत है, और दोस्तों इन्हें आपको मजबूत बना कर ही रखना है, शादे शाद दोस्तों आपको बता दें, कि अपने जुनकाल में आपको अब भगवान से दूर नहीं होना है, दोस्तों हमेशा आपको भगवान के शम्प रहना है, पुजापाट करना है, दोसों भक्ती में जिन्दगी में आपके अंदर आने वाले बहुत शारी नकार्तमक ख्याल दूर हो जाते हैं जिन से आप गलत कारी करने की कभी सोचते तक नहीं है तो दोसों अपनी जुनकाल में अब आपको भक्ती भाव में जुड़ कर ही रहना है जिन दोसों पुजापाट से पहले आपको कुछ बातों का संकल्प लेना है जिन दोसों संकल्प लेने की बिदी हम आप शिवी को बता दी कि हमारे हिंदू शास्त्रों के नुशार की शिवी कार की शिदी के लिए कि गई कोई भी पुजा या फिर नुष्ठान से शुरू करने से पहले अनुष्ठान के शुरू करने से पहले ही शंकल्प लिया जाता है संकल्प लेने के लिए गनेश जी की अस्तापना कर हाथ में थोड़ा जल या फिर चावल लेकर आपको ये बोलना है कि हे परमपिता परमेश्वर मैं अपना नाम आपको लेना है अपना गोत्र का नाम लेना है ना आपकी पूजा पाठ जानता हूँ या फिर जानती हूँ मैं तो आपके दोवारा दी गई बुद्धी से यथा शमय यथा शक्ति जो भी पूजा कर रहे हैं वह नाम बोलें पूजा पाठ कर रहा हूँ हे परमपिता परमेश्वर इसमें कोई गलती हो तो शमा करें और मुझ पर और मेरे परिवार पर अपनी किर्पार्दिष्टी बनाई रखें दोस्वों यहां शंकल्प अगर आप पूजा पाठ करने से पहले लेंगे तो दोस्वों आपको तो दोस्वों आपके शारी कश्ट शारी पिडाएं शमाप्त हो जाएंगी तो दोस्वों बिल्कुल ही आप इन बातों का ध्यान रखेगा दोसों अगर मांचाही नोकडी आपको नहीं मिल रहा है घर में सब्सक्राइब है किशी के पर गर के बन रहा है तो दोस्तों इशेबिश निवारन करने के लिए यह स्में जो गरों की सतीब बन रही है उनी के लिए शब्से खाल शुपाई या है और इश्य उपाय को आप बुद्वार के भी दिन कर सकते हैं जी आदोसों हम आप शिवी को बता दे कि बुद्वार के दिन गनपती की पूजा करें इस दिन अपने घर के मंदिर में पीले रंके गनपती जी के परतिमा लाएं और फिर भगवान के चरण में शापुत हल्दी की पांच गांट चड़ानी चाहिए जी आदोसों आप शिवी को बता दे कि इसके बाद भगवान श्री गनेजी के आगे श्री गनगन पते नमा इस मंत्र का 108 पार आपको चाप करना है और 108 दुर्वा ले दोस्तों आपको बता दे कि इस पर हल्दी लगा कर श्री गज़ाव का त्रम नमो नमा इस मंत्र का जाप करते हुए दुर्वा गनेजी को चड़ाते हुए आप शबी पूजा करें जें दोस्तों आपकी शारी मोनोकामनाएं शिगरी पूरा हो जाएंगी और घर की शारी बताएं खत्मों की नोकरी में वैपार में जो भी शंकट हैं वे शारी खत्मों जाएंगी आर्थिक शमशाएं भी इन से श्रमाप्त होती है तो दोस्तों ये उपाय आपके लिए बेहत ही लाबकारी है आप इने बिल्कुल ही ध्यान से कीजिगा जी आँ दोस्तों तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आप शबी का धन्यवाद आप शबी का दिन शुब हो मंगल मै हो